Paris Olympic शुरू होने में कुछ दिन बचे हैं और उम्मीदों की अगर बात करें तो हर जो खिलाड़ी इस ओलंपिक में हिस्सा ले रहा है सभी से उम्मीदें हैं, लेकिन शूटिंग ऐसा खेल है जिससे सबसे ज्यादा उम्मीदें हैं और उम्मीदों का कारण भारतीय खिलाड़ियों के पिछले कुछ सालों में परफॉर्मेंस। मैं इस समय चंडीगढ़ के सेक्टर सैंतीस एक ऐसे घर में खड़ा हूं जहां पर मेडल्स की भरमार है और दीवार जो आप देखेंगे वो बहुत अहम है। और ये घर है भारतीय शूटर former world number one रही Anjum Moudgil का, जिनसे इस बार Paris Olympics में पदक की उम्मीद की जा रही है। उनके घर आए हैं। सबसे पहले बात करेंगे उनके पेरेंट्स से। और जो आप ये तस्वीरें देख रहे हैं ये किसी भी खिलाड़ी के घर के ड्राइंग रूम में बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, उस खिलाड़ी की मेहनत, उस खिलाड़ी का जज्बा। और मैं पहले शुरुआत करूंगा उनके पिता जो एडवोकेट हैं सुदर्शन मौदगिल जी। सुदर्शन जी, जब आप इन फोटो के सामने खड़े होते हैं तो प्राउड तो मैं कहूंगा होता ही होता है। कभी सोचा था कि बेटी इतना बड़ा नाम रोशन कर देगी?
सोचा तो नहीं था कभी, ये तो होता चला गया। तो जैसे जैसे टाइम बीतता गया तो सोचना भी शुरू हो गया। अब तो सोच इतनी बढ़ गई है कि ज़्यादा से ज़्यादा सोचते हैं हम, पहले नहीं ऐसा कभी सोचा था जब शुरू हुआ था।
शुरू हुआ था।
हम्म।
आप वकील हैं, कोर्ट में जिरा करते हैं, तो अंजुम को स्पोर्ट्स में आने के लिए आपसे जिरा करनी पड़ी या एक बन गया सबब?
नहीं नहीं, जिरा की कोई जरूरत नहीं पड़ी। उसके मदर एक्चुअली शूटर थी तो वो, उन्होंने शुरू करवा दिया था तो अपने आप चलता गया। इसमें जिरा वाली तो कोई बात नहीं, हमने तो कभी आ, ऐसा पूछा भी नहीं कि ये इसको छोड़ना है या क्या करना, वो करती चले गए, हम सपोर्ट करते चले गए।
ये दूसरा ओलंपिक है अंजुम का, और अगर बात करें कि टोक्यो के बाद एक बहुत डाउनफॉल भी देखा, लेकिन उसके बाद कमबैक करना शूटिंग जैसे गेम में, इस पूरे सफर में क्या रहा?
जी। फर्स्ट टाइम जब टोक्यो ओलंपिक गई थी तो किसी भी शूटर का कोई मेडल नहीं आया था उस टाइम, लेकिन परफॉर्मेंस अच्छी थी। उसके बाद फिर आकर एक दो साल थोड़ा इतना अच्छा नहीं किया, कम बैक उसने फिर अभी रिसेंटली किया एक दो महीने पहले, तो एकदम उसने ओलंपिक के लिए अपनी जगह बनाई है, तो हमें इसका बड़ा अच्छा लगा। लेकिन वो एक दो साल इतनी प्रैक्टिस करती रही अपने आप, लेकिन उसने छोड़ा नहीं, हौसला नहीं छोड़ा कोई भी।
हौसला नहीं
लेकिन वो करते, हम भी डिस्कस करते थे, कहते पापा कोई बात नहीं, हो जाएगा अपने आप, ठीक है। उसका थोड़ा डाउन चल रहा था, लेकिन अब अच्छा कर रही है और भगवान ने हमें उसको दूसरा चांस दिया है, तो कुछ ना कुछ करने के लिए दिया।
करने के लिए। मौदगिल साहब, एक चीज और है कि जब डाउनफॉल आता है ना तो खिलाड़ी के सबसे ज्यादा कोच और पेरेंट्स का रोल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है।
जी।
और अंजुम एक एक्सपीरियंस शूटर है, ये तो चीजें खिलाड़ी की जिंदगी में होती हैं। जब वो दौर चल रहा था अंजुम क्या कहती थी, और आप एज ए अपने बच्चे को, तो आपके लिए तो एक छोटा बच्चा ही आपका, बेशक वो ओलंपियन है।
जी, कुछ नहीं करती थी वो, तो प्रैक्टिस करती थी। हम कहते थे कि कैसा चल रहा है, कहती पापा कुछ नहीं, ये तो हो जाएगा सारा। बाकी उसके मदर ने उसको पूरा सपोर्ट किया कि वो मदर भी उसकी शूटर रही अपने टाइम पे, कॉलेज टाइम पे, तो मोटिवेशन पूरा मदर की तरफ से पूरा है उसको, तो इसलिए वो बैकअप कम बैक अच्छा किया उसने।
अच्छा जी।
तो भगवान ने उसको सेकंड चांस दिया है, तो अच्छा लगा इसमें।
अंजुम से हम जितनी बार बात करते हैं वो पूरा एक फोकस अपने खेल को लेके, आर्टिस्टिक भी है उसके, हमने सोचा कि बहुत अच्छा वो आर्ट करती है।
जी जी हाँ, बड़ी अच्छी आर्टिस्ट है वो, जब फ्री होती है तो पेंटिंग करती है, बहुत अच्छी अच्छी पेंटिंग्स बनाई है, कोई छोटी साइज से लेकर फुल दीवार जितने भी बनाई है, पोस्टर बड़े अच्छे बनाए हैं उसने, बड़ा अच्छा आर्ट है उसके अंदर। और छोटे छोटे गिफ्ट भी बनाए हैं अपने जो साथी खिलाड़ी होते हैं उनको डायरी पे बना के या कुछ की रिंग वगैरह बना के, पेंटिंग बना के, तो डिमांड आती है उसकी। फिर वो कई उसने उसमें बेचे भी है ऑन डिमांड, लेकिन फिर उसने फिर डोनेट भी किया वो पैसा अपने साथी बच्चों के लिए। अच्छा, बड़ा अच्छा हैंड है उसका, वो पेंटिंग में है, हाथ साफ है।
बिल्कुल। और शुभ, उनकी जो माता जी का नाम है शुभ, और मुझे लगता है जी ओलंपिक भी शुभ रहेगा। शुभ जी आप आ जाइए साथ फ्रेम में, बहुत जरूरी है आपका फ्रेम। ये वो महिला हैं जिन्होंने अपनी बेटी को शूटिंग में डाला क्योंकि खुद शूटर रही हैं। शुभ जी, जब आप शूटिंग करती थी तब सोचा था कि जो बच्चे हैं उनको भी डालना है?
नहीं, ऐसा तो कुछ ध्यान नहीं था, ना ही शादी का ध्यान था। <laughs> तो ये है कि जहां भी चांस मिलता था ना, अकेला शूटिंग नहीं, मुझे किसी भी गेम में जब भी स्कूल में चांस मिला, मैं बास्केटबॉल दिल्ली तक गई हूँ खेलने, वॉलीबॉल लुधियाना स्टेट लेवल पे खेली हूँ, ऐसे ही योगा में चंडीगढ़ चैंपियनशिप में मेरा गोल्ड आया था।
ओके।
ऐसे मेरे को जैसे लगता है ना, जैसे एक टीम में बच्चे बहुत हो गए तो मैं देखती थी जिस टीम में नहीं हूँ वो गेम में लेके उसमें आगे अपने आप को फिट कर लेती थी।
हम्म। वो गेम है। तो अंजुम किस तरह से शूटिंग में आई, कब वो डिसाइड हुआ कि अंजुम को शूटिंग करनी है या आप साथ लेके गए?
ऐसे है, मेरी शादी 88 में हुई, तो मैं ना सैर करते ये सोचती थी अगर कहीं मुझे जॉब मिली ना तो मैं अपने जिस स्कूल में जाऊंगी वहां के बच्चों को ना, गर्ल्स को एनसीसी कराऊंगी, क्योंकि ना जो गवर्नमेंट स्कूल के बच्चे हैं ना उनको प्राइवेट बच्चे तो कहीं भी घुमाते हैं, जिनके स्कूल में जो होते हैं वहां पे ले जाते हैं ट्रिप्स वगैरह।
हम्म। बिल्कुल।
तो मेरा मन था कहीं गवर्नमेंट स्कूल के बच्चों को कोई कहीं लेके नहीं जाता, तो मैं उनके लिए कुछ करूंगी। और मैंने अपनी लाइफ में ये फील करा है कि अगर आप किसी के लिए अच्छा सोचते हो ना तो भगवान आपके लिए ऑटोमेटिक रास्ता बनाना शुरू कर देता है। मुझे नहीं पता था कि मैंने ऐसे करना है। नो डाउट मुझे शूटिंग अच्छी लगती थी, पर शादी के बाद ऐसे कुछ भी ऑफ माइंड हो चुका था, ऐसा कुछ ध्यान नहीं था। पर ये सोचती रहती थी अगर कहीं मुझे जॉब मिली तो मैं ये करूंगी। और ऐसा ट्रैक बना, और जैसे शेख चिल्ली नहीं करते, सुन कहते हैं शेख चिल्ली वाली बातें, वैसे होती थी सैर करते कभी। तो और इन्होंने बोला कभी मना नहीं करा, ये है कि सपोर्ट पूरी करी है। तो करते करते 2000 में आके मुझे जॉब मिली। तो फिर मैंने फोर एंड हाफ ईयर किसी इंटीरियर में जॉब करी। फिर ऐसे कुराली स्कूल में आई, गर्ल्स स्कूल में, वहां मैंने अपने स्कूल में ना एनसीसी स्टार्ट करवाई।
तो वहाँ गर्ल्स के लिए, कोई गर्ल्स स्कूल है वो, तो उस गर्ल्स के लिए कुछ करने के लिए मैंने ना सोचा।
हम्म।
और वैसे भी वहाँ पे एक सेमिनार लगा था, वहाँ पे किसी ने मुझे बोला, सब टीचर्स को बोला था कि जो लोग इन बच्चों के लिए, मीन्स गवर्नमेंट स्कूल के बच्चों के लिए कुछ करते हैं, उनको अपने बच्चे के बारे में सोचना नहीं पड़ता।
हम्म, बिल्कुल।
और वो बात मुझे आज याद आ रही है।
तो अंजुम, अ, कब डिसाइड हुआ कि अंजुम ने शूटिंग करनी है?
अंजुम 2000 मैंने 5 में एनसीसी में अप्लाई करी अपने स्कूल में, 6 में मैं ना कैंप में गई, अ, कैंप लेके गई अपने बच्चों का। यहाँ पे, अ, जेएनवी है, अ, जेएनवी स्कूल है यहाँ पे कुराली के पास ही है एक जगह, ध्यान नहीं, चमकौर साहब, हाँ चमकौर साहब।
ओके जी, ओके,
तो मैं वहाँ कैंप में 10 दिन के लिए गई थी, तो ये गाड़ी में ना बच्चों को लेके मुझे वहाँ मिलने आए। बाय चांस उस टाइम शूटिंग चल रही थी स्कूल बच्चों की, जो गवर्नमेंट स्कूल के बच्चे, हाँ 6 की बात है।
2006 की बात।
तो ये वहाँ पे तीनों नहीं वहाँ पे लाइंग पोजीशन में एक एक दो दो शॉट फायर करे बस।
ओके,
उसके बाद मैं एनसीसी की ट्रेनिंग करके आई 2007 में, 6 में, 7 में मैं कैंप में गई। तो ये भी दिसंबर की हॉलीडेज थी, 26 दिसंबर को कैंप था लोंगोवाल में, तो ये मेरे साथ चली गई।
हम्म,
तो वहाँ पे इसने वो कैंप में अटेंड किया और वहाँ पे शूटिंग करी।
शूटिंग शुरू हो गई।
हाँ, एक आध बार ये मेरे साथ ट्रैकिंग में गई है, तो इसका फिटनेस दिखनी शुरू हो गई मुझे।
हम्म, हम्म,
तो फिर उसके बाद जैसे वहाँ से आए तो मैंने फिर इसको, इसके स्कूल में इसको बोला कि एनसीसी ज्वाइन करो।
यानी कि वो सिलसिला शुरू हुआ करते करते इंटरनेशनल शूटर, कॉमनवेल्थ के मेडल, चैंपियनशिप।
मैं ये कहना चाहूंगी कि मैं और बच्चों के लिए करने लगी थी स्कूल के अपने बच्चों, उनको भी भेजा शूटिंग में, काफी कंपटीशन, इवन टीएससी कंपटीशन होता है एनसीसी का दिल्ली तक, मेरे कुराली गर्ल्स स्कूल के बच्चे वहां पे दिल्ली तक गए, सिलेक्ट हो गए।
हम्म, हम्म, बिल्कुल। अ, जैसे हमने देखा कि पिछला ये दूसरा ओलंपिक है जिसका हम जिक्र कर रहे थे, टोक्यो के बाद अप एंड डाउन्स आए, तो एक मोटिवेशन लेवल खुद भी होना चाहिए, पेरेंट्स का रोल बहुत है। आप खुद क्योंकि एनसीसी शूटिंग आपने देखा, माँ का एक रिश्ता था ना कि बेटे के साथ बहुत एक अलग होता है ना, दोस्त की तरह। तो अंजुम के मन में क्या चल रहा था, क्यों डाउनफॉल आया, कि कभी था ना कि हौसला ना छोड़ दे?
बिल्कुल नहीं, बहुत जब उसका एशियन गेम्स में इस बार 22 वाली में इसका सिलेक्शन नहीं हुआ तो बहुत ज़्यादा निराशा हुई, बहुत ज़्यादा।
हम्म,
तो फिर बड़ी मुश्किल से उसका माइंड सेट करा कि नहीं, ये सब होता रहता है कि आ, हो सकता है आपके लिए इस-, इससे बड़ा कुछ रखा हो।
हम्म। मतलब कभी ख्याल आया कि शूटिंग छोड़ दे अब अंजुम ने?
नहीं, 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 ऐसा नहीं कभी भी।
ऐसा नहीं है।
मैंने ये बोला भगवान ने आपके लिए इससे अच्छा रखा हुआ है कुछ।
हम्म।
और लास्ट ईयर मैंने कुछ ऐसा कुछ बोला उसको, उसके बाद उस <laughs> कि मतलब कैसे मेरे मदर कहते हैं कि लाइफ में जहां जहां से हम गुजरते हैं ना, जिस पेड़ की छांव के नीचे ही बैठे हो ना, उस छांव का जो आपने लुत्फ उठाया है उसका भी thanks करना चाहिए।
क्या बोला तो बता दीजिए ना, बाकियों को भी इंस्पिरेशन मिलेगी। हम्म, हम्म,
और ये नहीं है कि हमने राइज किया, अगर हम नंबर 1 बन गए तो हमें बिल्कुल भी ज़्यादा हवा में नहीं उड़ना, तो हम बिल्कुल नॉर्मल रह के, क्योंकि माइंड हो जाता है चेंज, इंसान है।
हम्म, हम्म। हम्म, बिल्कुल।
तो फिर मैंने बोला आपने कर्म करते रहना, फल की इच्छा आप ना करो, आपको मिलेगा।
हम्म। हम्म। तो जितनी बता रहे थे कि मेहनत काफी की है ना कमबैक के लिए, वो दौर में बड़ा एक इम्पोर्टेंट था, कितने घंटे और क्या माइंडसेट अलग हुआ फिर ऐसा?
नहीं, फिर उसको थोड़ा बहुत जैसे घूमने जाना उसको अच्छा लगता है, हिमाचल में चली गई, अकेला ट्रैकिंग के लिए चली गई, अकेला रहना उसको पसंद है, मेडिटेशन करना, तो उसको जैसे वो चाहती थी वैसे उसको छोड़ा।
हम्म। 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 अच्छा, कोई ये होता है ना हमारे यहाँ पे एक होता है कि हम कहीं जाते हैं कि इस शुरू करने से पहले कुछ नाम ध्यान या कुछ होता है कि हमारे सुपरस्टिशंस थोड़े होते हैं, कोई कहता है कि नहीं मैं लेफ्ट शूज डालूंगा या है ना
नहीं, ऐसी कोई
नहीं, नहीं,
कुछ ऐसा, लेकिन हाँ मतलब कुछ ऐसा होता है कि अब ठीक है कॉन्फिडेंस है, शूटिंग शुरू की है, करना है।
बात नहीं, ऐसे
अब ओलंपिक में जाने से पहले क्या आप लोगों ने कहा अंजुम को?
मैंने तो बोला कि आपने अपना फुल कर्म करना है और फल की इच्छा बिल्कुल नहीं करनी, फल अपने आप ही भगवान देते हैं और आपने ऐसे करना है कि ज-, आप जहां भी मारोगे, मैंने बोला कि इस बार आपका 10.9 ही लगना है हर बार, तो इसलिए बिल्कुल भी परेशानी नहीं लेनी और अपना खुल के खेलो।
हम्म। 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 अच्छा, एक होता है ना क्योंकि गेम है ये कंसंट्रेशन की है ना, बहुत फोकस करना पड़ता है, तो योगा में ये हम पा रहे हैं। और इसके अलावा अंजुम कोई खास कोई चीज करती है?
नहीं, जिम करती है, मतलब एक्सरसाइज काफी प्रैक्टिस करती है।
जिम
हाँ जी, योगा,
और ध्यान, ध्यान के लिए?
ड्राइविंग बहुत करती है, सेल्फ ड्राइविंग किसी भी कंट्री में जाती है तो वहाँ पे गाड़ी हायर करके जाती है, खुद
हाँ, गायत्री मंत्र,
अच्छा,
टैक्सी नहीं करती, हायर करके सारा खुद ड्राइव करती है। हमें भी उसने घुमाया जर्मनी वगैरह में, जर्मनी स्विट्जरलैंड घुमाया हमें अपनी रेंटेड कार पे, तो उसकी ड्राइविंग बहुत अच्छी
ओके, हम्म।
मतलब एयरपोर्ट पे उतरते ही गाड़ी हायर करी,
है।
अच्छा, हम्म।
म्यूनिक, ऑस्ट्रिया, स्विट्जरलैंड, सब जगह हमें उसने आप ही ड्राइव करके अपने आप घुमाया।
कौन?
और गायत्री मंत्र भी आपने कहा।
हाँ, गायत्री मंत्र का उच्चारण से ना ऑक्सीजन लेवल जो है ठीक रहता है, तो उसको ये मैं बोलती रहती हूँ।
ओके, खाने में क्या क्या पसंद है?
मलाई <laughs> मलाई बहुत पसंद है।
अच्छा, और जैसे अब बाहर पेरिस है, इंडियन फूड, जैसे अब तो खैर ओलंपिक में सब कुछ है, लेकिन खास चीज रखती है अपने साथ?
<laughs> हाँ, नहीं वो अपना मखाने जो होते हैं ना, हाँ, वो बना के देती हूँ मैं, मूंगफली, बादाम, ऐसे ड्राई फ्रूट डाल के और मखाने रोस्ट करके घर के बने हुए दे देती हूँ।
हाँ, हाँ। हम्म,
फिर वो मतलब अभी उसको हो गया कि बाहर की चीज़ थोड़ी सी ठीक ठीक खाऊं, अदरवाइज तो स्टार्टिंग में तो बाहर का ज़्यादा अच्छा लगता था।
हम्म, हम्म।
अब वो उसने अपने आप को करा कि देखा है कि घर की चीज़ का जो फायदा है वो बाहर से नुकसान ही होती चीज़ों का।
कोई ऐसी खास बात जो सुनने में बहुत अच्छी लगे, लोगों के लिए इंस्पायर करे अंजुम की? कई बार होता है सीधा कि ठीक है जी ये, लेकिन कोई ऐसी चीज होती है ना कि एक प्लेयर की क्वालिटी की बात करें या उसकी कोई ऐसा लाइफ कोई ऐसी चीज कि हाँ शायद बहुत अच्छा है उस टाइम पे ये किया, या किसी को नहीं पता था लेकिन बाकियों के लिए वो चीज एक इंस्पायर बन गई, कोई ऐसी आपकी साझा करना चाहते हो आप?
हाँ, जैसे मैं और बच्चों के लिए कहूँगी, जैसे कोल्ड ड्रिंक वगैरह लोग बहुत पीते हैं, ये भी बहुत छोटे होते पीती थी, पर जब उसने थोड़ा सा बड़ी हुई, अब समझ आया कि कोल्ड ड्रिंक जो है वो हार्मफुल है, तो उसने बिल्कुल छोड़ दी।
हम्म। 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 हाँ, बिल्कुल छोड़ दिया।
हाँ,
तो ओलंपिक कब, क्योंकि उम्मीद है कि आपने कहा कि 10.9 निशाना है और उम्मीदें बहुत हैं शूटर से, तो क्या तैयारी है? बातचीत होती रहती है, मोटिवेशन चलता रहता है, बस नि-, निशाना बस एक बार टाइम पे लग जाए।
ऐसा है कि मैंने उसको मैसेज भेजा था, कोई न्यूज़ भेजी उसको मैंने, तो उसका मैसेज आया कि पापा stop sending me any news, let me enjoy, let me free.
okay, let me हाँ, फोकस।
कोई ऐसा मतलब दिमाग में प्रेशर नहीं होना चाहिए, मेरे को कोई मैसेज शेयर नहीं करना आपने, कोई भी न्यूज़ आती पेपर में या कुछ भी है, don't share it please, उसने ये बोला।
अच्छा, हम्म, हाँ, फोकस रखना पड़ता है।
हाँ, फिर मैंने उसको फिर मैसेज किया, मैं क्या okay enjoy Paris shopping and shooting.
अच्छा, <laughs> शॉपिंग, ओके,
शॉपिंग उसको बहुत पसंद है और वो सबके लिए, अपने लिए कुछ लाए ना लाए, जितने भी उसके अपने नियर्स एंड डियर्स सारे हैं ना, उनके लिए लेके आती है हमेशा।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल। तो ये आप देख रहे हैं दीवार और इस मेडल आप देखिए कि खिलाड़ी जब एक इंटरनेशनल लेवल पर खेलता है तो किस तरह से अपने जो मेडल है, अपने परिवार को, देश को गौरव करने के जो पल देता है वो बहुत है। और ये, अ, क्योंकि एनसीसी का जो है प्रशंसा पत्र, अ, ये देखिए यहाँ पे तस्वीरें, ये मिला हुआ है।
ये पारिकर जी ने दिया था।
हाँ जी, ये, ये तमाम जो पहलू हैं और जो भारत के पहले गोल्डन बॉय जिन्हें कहा जाता है अभिनव बिंद्रा की ये तस्वीर, तमाम ये मेडल यहाँ पर हैं, चाहे नेशनल के हों चाहे इंटरनेशनल हों। और ये कुछ ये भी देखिए, ये हाँ जी
ये मैं, ये मैं बताने लगी हूँ, ये मेक्सिको में मैच हुआ था इसका, ये 2018 में हुआ था स्टार्टिंग में, मार्च में।
जी जी
तो जब यहाँ से टीम गई तो उसमें ये वर्ल्ड कप था, तो वहाँ पे ना कुछ ऐसा होता है, इनकी मेल जाती है एयरपोर्ट से बाहर निकलने के लिए, शायद परमिशन होती है कुछ ऐसा, तो यहाँ से मेल नहीं गई, मुझे नहीं पता वहाँ पे पहुँची नहीं या क्या प्रॉब्लम हुई।
जी हाँ, इस बात हम्म जी
तो ये तब 84 आवर्स के बाद वहाँ पे अपने जहाँ पे डेस्टिनेशन था वहाँ पहुँचे, मतलब चंडी-, इंडिया से लेके और, अ, मेक्सिको पहुँचने के बाद एयरपोर्ट पे, ए-, एयरपोर्ट पे आई थिंक 18 घंटे कितने घंटे एयरपोर्ट पे रुकना पड़ा, तो टोटल 84 आवर्स हो गए।
हम्म मैक्सिको 84 चौरासी घंटे, 18 घंटे, ओके, क्योंकि वो इक्विपमेंट जो साथ होते हैं गन, उनके क्लियरेंस का शायद नहीं।
हाँ, वो क्लियरेंस का प्रॉब्लम हो गए थे।
हाँ
तो उसके बाद भी जि-, जितनी इसको ज्यादा टफ मिलता है ना कुछ भी, तो उसमें ये जीतती है।
हम्म उतने ज़्यादा। आप कुछ दिखा रहे थे
हाँ, मैं ये दिखा रहा था, एक तो अभी बेटी वहाँ गई थी स्विट्जरलैंड, वहाँ पे ओलंपिक स्पेशल
जी,
म्यूजियम
म्यूजियम बना हुआ है, तो इनके लिए एंट्री फ्री है ओलंपियन के लिए।
ओके, ओलंपियन के लिए,
तो वहाँ पे शॉपिंग की उन्होंने। पहले तो अपने पापा के लिए शर्ट लेके आई है, ये ऐसी ऐसी शर्ट है,
और दूसरी
ठीक है,
ओलंपिक लिखा हुआ वहाँ पे,
पेरिस।
ओके,
पेरिस लिखा हुआ। एक ये मेरे को उसने ये पेन गिफ्ट किया जिसके ऊपर ये ओलंपिक का निशान है, ये मेरे लिए लेके आई, लोगो है।
हाँ, लोगो जो है अपना
और एक ये पेरिस का जो टावर है, ईफल टावर, ये मेरे लिए गिफ्ट दिया है।
पेरिस का जो टावर है, एफिल टावर, एफिल टावर,
और स्पेशल मेरे लिए
ये जो
ये की रिंग दिया है जिसके ऊपर पेरिस 24 लिखा है और ये ओलंपिक का है पेरिस 24 और ये ईफल टावर का।
हम्म, बिल्कुल एफिल टावर।
ये मेरे लिए।
देखिए, एक चीज इसमें कॉमन है गिफ्ट में, ओलंपिक और उसका लोगो, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये खिलाड़ी की एक पहचान होती है कि अपने अंदर जो गेम है ना, वो भी गिफ्ट में भी दिखाई देती है।